एक तरफ गाजा में हमास और इसराइल के बीच तीखी जंग जारी है तो वहीं दूसरी तरफ मद्यस्तों के जरिये बाचित का दोर भी लगातार चल रहा है यूद के मेदान की ही तरह बाचित के टेबल पर भी दोनों पक्ष एक दूसरे पर हमलावर हैं दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं कोई भी पक्ष पीछे हटने को तयार नहीं है दरसल हमास ने पिछले हफ्ते दोहा में पेश के गए गाजा के लिए नए सीज़ फायर परस्ताफ का विरोध जताया है साथ ही समू ने इसे मानने से भी साफ इंकार किया है हमास का कहना है कि ये सीज़ फायर नेतनियाओं की शर्तों को पूरा करता है हमास ने एक ब्यान जारी कर कहा कि समू ने कतर और मिस्क के मद्यस्तों के साथ मिलकर पूरी जिम्मेदारी से काम किया है चाहे वैं गाजा में इस्राइली हमलों को रोकने से जुड़ा प्रस्ताव हो या फिर बंदी समझोता ये सब हमारे लोगों के खून को बचाने और इस्राइल का फिलिस्तीनियों पर किये जारे नरसाहार को खतम करने के लिए किया हमास ने स्युद को रोकने के लिए उतरे मद्यस्त देशों से मई वाले प्रस्ताव को लागू करने की बात कई समू ने कहा कि नितनियाहू इस्राइली हमलों को लंबा खीचने और खुद को जादा समय तक सत्ता में बने रखना चाते हैं दोहा में हालिया दोर की वारता में क्या हुआ इसके बारे में मद्यस्तों को सुनने के बाद ये एक बार फिर हमारे लिए साफ हो गया कि नितनियाहू अभी वी एक समझोते पर पोंचने के रास्ते में बाधाये डाल रहे हैं मद्यस्तों को वीफल करने के मकसद से नई शर्ते और मांगे थोप रहे हैं यहां ये एहम है कि हमास ने बाइडन के परस्ताफ को लेकर अपनी परतिबदता जाहिर की है मद्यस्तों से अपनी जिमेदारियों को पूरा करने और समझोते को लागू करने के लिए इसराइल को बादे करने का अवहान किया इस दोरान हमास ने इसराइल पर कई तरह के अरोब भी लगाए गाजा के हमास समूने आगे कहा की कैसे नया परस्ताव नेतनियाओं की शर्तों से मेल खाता है खास तोर से स्थाई जुद विराम से इंकार, गाजा से पूर्ण वाफसी, नेटजारी मैक्सिस, राफा क्रोसिंग पर कपजा जारी रखने की उनकी मन्शा है नितनियाओं ने कैदियों की अदला बदली के लिए नई शर्त तैकी है अन्य परति बदताओं से पीछे हट गए, जिससे अदला बदली सोधा पूरा नहीं हो सका प्रतिरोध ने नितनियाओं को मद्यस्तों के परयासों की विफलता, एक समझोते पर पहुँचने में बाधा और अपने बंदियों के जीवन के लिए पूरी जिम्यदारी के लिए पूरी तर जिम्यदार ठहराया गोरतलब है कि पिछले हफ़ते दोहा में शांती समझोते के लिए आयोजित वारता के दोरान अमेरिका ने उमीद जताई थी कि सीस फाय समझोता हो सकता है हाला कि हमास ने सीस फाय समझोते की कोशिशों को दिखावा बताया था हमास गाजा से इसराईली सैना की पूरी तरह से वापसी की मांग कर रहा है ऐसे मेरिकी विदेश मंतरी एंटनी बिलिंकन युद की शुरुवात के बाद से नोवी बार इसराईल दोरे पर हैं जहां वे सरकार पर समझोते के लिए दबाव बनाने की कोशिश कर सकते हैं बता दे की नितनियाहू सरकार पर इसराईल की लोग भी अब सीस फायर का जबरदस्त दबाव बना रहे हैं इस्राइल में बड़े सर्पर प्रदर्शन इस बात की गवाई है कि अब इस्राइली जंधा यूद से तरस्त हो चुकी है साथी सोव से ज़्यादा इस्राइली बंदी अभी भी हमास के चंगुल में फसे हैं जीने वापस लाने के लिए सीजफायरी बड़ा, कारगर और एकमात रुपाई बच्टा दिखता है